Hello friends, you are welcome in million concepts of English. आज हम पढ़ रहे हैं William Wordsworth की famous poem the tables turned. ध्यान रखिए, इस पोइम से लाइंस पूछी जाती हैं और जो भी लाइंस इस पोइम से पूछी जाती हैं उसको हमने नीले रंग से, ब्लू रंग से कर दिया है। चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले। जो टेबल टर्न्स पोइम है वो सत्रह सौ अट्ठानवे में लिरिकल बैलेड्स का जो पहला पब्लिकेशन आता है उसमें ये पोइम थी। टेबल टर्न का जो अर्थ है वो दो प्रकार की टेबल से है। एक the ordinary study table where we study books. पहली तो इन टेबल को बात किया है जब हम अपने घर के अंदर मेज पर बैठकर किताबों का अध्ययन करते हैं, और दूसरी टेबल को इन्होंने कहा है प्रकृति की गोद, द लैप ऑफ नेचर। तो कभी यहाँ पर अपने मित्र से जो ऑर्डिनरी टेबल है जहाँ पर किताबों को पढ़ा जाता है उसको चेंज करने करिए और प्रकृति की गोद में जाकर सीखिए। तो यहाँ पर दोनों टेबल में कंपेयर किया जा रहा है कि किताबी ज्ञान और द नॉलेज फ्रॉम नेचर, इनमें कंपेयर किया गया है इस पोइम में। और पोइम जो है विलियम हैजलिट को एड्रेस करके लिखी गई है और पोइम में कुल मिला के थर्टी टू लाइंस हैं जिसमें एट स्टेंजास हैं और फोर फोर लाइंस के। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर पोइट और उसके मित्र में इस बात पर बहस होती है। शाम का समय तो कवि कहता है कि अपनी जो किताबों की दुनिया है उनको छोड़िए और प्रकृति की गोद में चलिए, जबकि उनका मित्र कहता है कि किताबों में बहुत ज़्यादा ज्ञान है। तो इसी बात की बहस पर, इसी बात के पर कन्वर्सेशन में ये बुक जो है, ये पोइम जो है लिखी गई है। तो यहाँ पर कवि अपने मित्र को एड्रेस करके और कंपेयर करते हैं कि विच नॉलेज इज बेटर। तो हम बताते हैं कि the knowledge, the knowledge you get from books is boring and full of strife. On the other hand the knowledge we get from nature is spontaneous and also health giving. तो इस बात पर ही ये पोइम जो है, है। चलिए शुरू करते हैं। अप अप माय फ्रेंड, उठो उठो मेरे मित्र, एंड क्विट योर बुक्स, और अपनी किताबों को छोड़ो, और surely you will grow double, अन्यथा निश्चित रूप से तुम मोटे हो जाओगे।
क्योंकि मेज पर बैठे बैठे पढ़ते रहोगे तो तुम्हारा शरीर जो है वो डबल हो जाएगा। Up up my friend and clear your looks, कह रहा है मेरे मित्र उठो और अपने जो लुक्स में क्लियरनेस लाओ, यानी कि अपने चेहरे पर प्रसन्नता लाओ, क्योंकि किताबों को पढ़ पढ़ करके आपके चेहरे पर उदासी आ गई है, बोरिंग आ गई है, संघर्ष आ गया है। सो अपने चेहरे पर चीयरफुलनेस लाओ, क्लियर योर लुक्स, यानी कि अपने चेहरे को प्रसन्न करो। Why all this toil and trouble, इतनी सारी परेशानी, इतनी सारी मेहनत आपकी किस लिए है? यह कहना चाह रहा है कि और रास्ते भी तो हैं ज्ञान प्राप्त करने के, तो इतनी मेहनत और परेशानी फिर क्यों, जबकि यार दूसरा रास्ता ना होता तो आप ये परेशानी झेल सकते थे। अगली लाइन, अगले स्टेंजा में कह रहे हैं शाम का समय है, the sun above the mountain head, सूरज पहाड़ के सिर के ऊपर पहुंच गया, यानी पहाड़ की चोटी पर पहुंच गया है। अ फ्रेशनिंग लस्टर मेलो, ताजगी प्रदान करती हुई जो कोमल चमक है, through all the long green field has spread, सारे हरे भरे खेतों में फैल गई है। His first sweet evening yellow, उसकी ये शाम की पहली मधुर चमक है। तो कह रहे हैं कि सूरज पहाड़ों के चोटी के ऊपर पहुंच गया है और उसकी जो मधुर चमक है वो हरे भरे खेतों में फैल गई है और ये शाम की पहली चमक है, इसलिए तुम वहां से उठो और इसको देखो जाके। Books it is dull and endless strife, किताबें जो हैं वो एंडलेस स्ट्राइफ हैं, लगातार संघर्ष है उनमें, बोरिंग है। किताबें आपके मन में बोरियत लाती हैं। आओ, come and hear the woodland linnet, linnet यहाँ पर एक पक्षी का नाम है, बर्ड का नाम है। आओ और इस जंगली लिनेट चिड़िया को सुनो, उसके संगीत को सुनो। How sweet his music on my life, कि मेरे जीवन में इसका जो संगीत है वो कितना मधुर है। There is more wisdom in it, इसमें ज़्यादा ज्ञान है। यानी कि जिन किताबों को आप पढ़ रहे हो उनमें संघर्ष है और इस चिड़िया के जो म्यूजिक है, जो उसका सिंगिंग है, उसमें अधिक ज्ञान है। दूसरे फिर एक अदर वर्ड का एग्जाम्पल देते हैं, एंड हार्क, और सुनो, listen how blithe the throstle sings, कि कितनी प्रसन्नता के साथ, ब्लिथ का मतलब विद हैप्पीनेस, कितनी प्रसन्नता के साथ जो थ्रोसल पक्षी है वो गाता है। He too is no mean preacher, वो भी किसी तरह से कोई छोटा मोटा शिक्षक देने वाला, शिक्षा देने वाला नहीं है, वो भी एक अच्छा टीचर साबित होता है। Come forth into the light of things, let nature be your teacher. इसलिए प्रकृति के जो ऑब्जेक्ट है Into the light of things, उनके संपर्क में आइए। Let nature be your teacher, और प्रकृति की इन सारी चीज़ों को, प्रकृति को अपना अध्यापक बनने दीजिए, यानी कि प्रकृति से सीखने की कोशिश कीजिए। तो कह रहा है प्रकृति की चीज़ों के संपर्क में आइए और इस प्रकृति से सीखने की कोशिश कीजिए। क्यों सीखने की कोशिश कीजिए? फिर वो जवाब देते हैं, शी हैज, शी का मतलब यहाँ पर nature, she has a world of ready wealth, our mind and heart to bless. हमारे मन को और हमारे हृदय को वरदान प्राप्त करने के लिए प्रकृति में चारों तरफ रेडीमेड धन भरा हुआ है। प्रकृति में जिधर भी देखिए, हमको ज्ञान देने के लिए, हमको वरदान देने के लिए, हमारे मन और हृदय को ब्लेस करने के लिए प्रकृति में चारों तरफ ज्ञान ही ज्ञान है, धन ही धन भरा है। Spontaneous wisdom breathe by health, और जो प्रकृति के द्वारा जो हमको ज्ञान मिलता है वो स्पॉन्टेनियस है, स्वतः मिल जाता है, हमको ग्रहण करने की आवश्यकता नहीं है, हमको टॉयल करने की आवश्यकता नहीं है, वो स्वतः मिल जाता है, ब्रीथ बाय हेल्थ, और उसे स्वास्थ्य के द्वारा मिलता है। दूसरी तरफ किताबों के द्वारा जो हमको ज्ञान मिलता है वो बोरिंग है, अनहेल्दी है, लेकिन जो हम नॉलेज प्राप्त करते हैं बाय नेचर तो वो हेल्थ गिविंग है और एज वेल स्पॉन्टेनियस है, यानी कि उसको प्राप्त करने के लिए बहुत ज़्यादा टॉयल नहीं करनी पड़ती। ट्रूथ ब्रीथ बाय चेयरफुलनेस, और हमको जो सच्चाई का ज्ञान होता है, जो हमको सच्चाई प्राप्त होती है, वो प्रसन्नता के साथ प्राप्त होती है। फिर अगली लाइन में कह रहे हैं, ये पूरी लाइन फोर लाइंस ब्लू में है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस हैं एग्जाम के लिए। One impulse from the vernal wood, impulse का मतलब है यहाँ पर प्रेरणा, इनकरेजमेंट, और बर्नल वुड का मतलब है the wood of spring season, यानी कि बसंत ऋतु में चारों तरफ सुंदरता ही सुंदरता होती है, तो बर्नल वुड का मतलब है स्प्रिंग सीजन का आपका वुड। तो कह रहा है स्प्रिंग सीजन का जो बर्नल वुड है, जो स्प्रिंग सीजन का वुड है, उसका एक ही इम्पल्स, एक ही प्रेरणा काफी है, may teach you more than man, आपको एक मनुष्य से ज़्यादा सिखा सकती है। यानी कि मनुष्य के द्वारा प्रदत्त जो ज्ञान है उससे कहीं बड़ा प्रकृति के द्वारा प्रदत्त ज्ञान है। और ऐसे में जो स्प्रिंग सीजन का ज्ञान है उसका एक ही इम्पल्स काफ़ी है आपको सिखाने के लिए। Of moral evil and of good than all sage can, जितना कि सभी साधु आपको सिखाते हैं कि क्या बुराई है और क्या अच्छाई है, क्या करना अच्छा होता है, क्या करना बुरा होता है, ये यही तो संत सिखाते हैं। तो बोले इन संतों से ज़्यादा मोरल ईविल और गुड के बारे में आपको प्रकृति सिखा देगी, नेचर सिखा देगी। और प्रकृति को यहाँ पर William Wordsworth ने मनुष्य से ज़्यादा बड़ा टीचर माना है। अगले स्टेंजा में कहते हैं sweet is the lore which nature brings, जो नेचर लाती है वो लोर, वो ज्ञान अधिक मधुर है। यानी कि प्रकृति जिस ज्ञान को प्रदान करती है वो ज्ञान मधुर है। आवर मेडलिंग इंटेलेक्ट, और जो हमारी इंटेलेक्ट है, जो हमारी बुद्धि है, जो हमारा ज्ञान है, जिसको हम किताबों से प्राप्त करते हैं, जिसको हम आम मनुष्यों से प्राप्त करते हैं, वो मेडलिंग है, पागल कर देने वाला है। क्या करता है ये? Misshapes the beauteous form of things, इस दुनिया की सुंदर चीज़ों को मिसशेप कर देता है, उनका रूप बिगाड़ देता है। वी मर्डर टू डिसेक्ट, इस प्रकार हम उनको तोड़ मरोड़ करके, डिसेक्ट माने तोड़ मरोड़ करके उनका मर्डर कर देते हैं, प्रकृति की सुंदरता को हम विनाश कर देते हैं। तो इसलिए कहते हैं अपने मित्र से, बहुत हो गया, enough of science and of art, कला के बारे में, विज्ञान के बारे में बहुत बातें हो गई। Close up those barren leaves, इन जो बैरन लीव्स हैं ये अनुत्पादक, अनप्रोडक्टिव पन्ने हैं किताबों के, किताबों के जो पेजेस हैं उनको बंद कर दीजिए। कम फोर्थ, सामने आइए, संपर्क में आइए। And bring with you a heart, और अपने साथ एक ऐसा दिल लेके आइए दैट वॉचेस एंड डिसीव्स, जो देखता है, प्रकृति को देखना चाहता है और प्रकृति से ज्ञान प्राप्त करना चाहता है, ऐसो दिल को लेकर आइए, क्योंकि प्रकृति में चारों तरफ ज्ञान ही ज्ञान भरा हुआ है। तो उम्मीद कर रहे हैं आपको ये पोइम समझ में आई होगी। Thank you, all the best.